गुड मॉर्निंग, सभी का स्वागत है C.L. CAREER ACADEMY में। आइए हम आज के currentaffairs के बारे में पढ़ेंगे। बेहतरीन और महत्वपूर्ण currentaffairs होंगे आपके परीक्षा के लिए और इसके साथ इसके स्टैटिक जीके भी। चलिए हम शुरुआत करते हैं आज के पहले प्रश्न के बारे में। आज सेशन को लाइक और शेयर अवश्य करें, लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। बेहतरीन आपके currentaffairs मिलेंगे आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से। देखिए पहला प्रश्न है आपके बुलेट ट्रेन से कि रेलवे और दूरसंचार मंत्री कौन है? अश्विनी वैष्णव ने घोषणा किया है। इन्होंने कहा है कि पहली बुलेट ट्रेन सेवा कब से शुरू होगी। इन्होंने घोषित कर दिया कि भारत में पहली बुलेट ट्रेन सेवा कब से शुरू होगी, उन्होंने इसकी घोषणा की है। तो भारत में पहली बुलेट ट्रेन सेवा कब से शुरू होगी? भारत में पहली बुलेट ट्रेन सेवा जो शुरू होने वाली है ये होने वाली है 2026 से। 2026 से भारत में पहली बुलेट ट्रेन सेवा शुरू होगी। पहली बुलेट ट्रेन, आप जानते हैं बुलेट ट्रेन जो है कहाँ से कहाँ, अहमदाबाद से मुंबई के बीच चलेगी। अहमदाबाद से, अहमदाबाद से मुंबई के बीच, मुंबई के बीच, है ना। और इसका पहला स्टेशन, इस बुलेट ट्रेन को चलाने के लिए जो पहला स्टेशन बनाया गया वो है सूरत। पहला स्टेशन, पहला स्टेशन सूरत है, पहला स्टेशन सूरत है इसका, ये भी याद रखिएगा। पहला स्टेशन इसके में सूरत बनाया गया है। बुलेट ट्रेन, बुलेट ट्रेन जो है जापान के सहयोग से बना रहा है, जापान के सहयोग से। जापान ने इसमें काफ़ी इन्वेस्टमेंट किया है। 1,10,000 करोड़ का प्रोजेक्ट है, जिनमें से 90,000 करोड़ का ऋण जो है जापान से लिया गया। तो जापान के सहयोग से बुलेट ट्रेन सेवा चला संचालित होगी और 2026 तक हमारे रेल मंत्री ने कहा है कि बुलेट ट्रेन सेवा शुरू हो जाएगी, है ना। और अश्विनी वैष्णव, ध्यान रखेंगे, इनके मंत्रालय, एक एक मंत्रियों के मंत्रालयों का भी नाम याद रखिए। अश्विनी वैष्णव के पास दो मंत्रालय है, दूरसंचार मंत्री हैं ये और रेलवे मंत्री भी हैं अश्विनी वैष्णव, ये भी ध्यान रखिएगा। तो भारत में बुलेट ट्रेन सेवा की शुरुआत होगी मुंबई से अहमदाबाद के बीच। काफ़ी तेज जो है चलने वाली ट्रेन है, लगभग 300 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ये ट्रेन चलेगी, है ना। तो ध्यान रखिएगा 2026 तक भारत में बुलेट ट्रेन सेवा शुरू हो जाएगी। अभी भारत की सबसे तेज चलने वाली ट्रेन कौन सी है? ट्रेन 18, जिसे वंदे भारत एक्सप्रेस कहते हैं। वंदे भारत लगभग 180 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ये चलती है। और वंदे भारत एक्सप्रेस को चलाने वाली जो पहली महिला है सुरेखा यादव, याद रखिएगा आप लोग, सुरेखा यादव पहली महिला है जिसने वंदे भारत ट्रेन ऑपरेट किया है, चलाया है।
आपके पास दूसरा प्रश्न है, किस स्पेस कंपनी, स्पेस कंपनी, वो कौन सी स्पेस कंपनी है जिसने 40 इंटरनेट उपग्रहों, संचार उपग्रह, इनको संचार उपग्रह भी कहते हैं, संचार उपग्रह भी कहते हैं, 40 इंटरनेट उपग्रहों के साथ Cape Canaveral Space Force Station, जिनसे फाल्कन 9 रॉकेट से, रॉकेट का नाम क्या है, फाल्कन 9 रॉकेट से लॉन्च किया है। अब कौन सी इसमें से कंपनी है, तो इसका उत्तर हो जाएगा D, SpaceX. SpaceX company ने 40 इंटरनेट वाले उपग्रहों को केप कैनावेरल, है ना, स्पेस फोर्स स्टेशन पर फाल्कन 9 रॉकेट से लॉन्च किया। ये भी प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, किस रॉकेट से लॉन्च किया गया, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, है ना। स्पेस एक्स जो है एक अमेरिकी कंपनी है, अमेरिकी स्पेस कंपनी है, अमेरिकी अंतरिक्ष कंपनी, अमेरिकी अंतरिक्ष कंपनी है। और इस कंपनी का मालिक कौन है, एलन मस्क, है ना। एलन मस्क इसके क्या हैं, ऑनर है, जिनकी एक कंपनी टेस्ला भी है, ये भी याद रखिएगा। एलन मस्क की कंपनी है स्पेस एक्स और ये एक प्राइवेट स्पेस कंपनी है जो एलन मस्क की है और एक अंतरिक्ष एजेंसी है, तो ये ध्यान रखिएगा। अभी इसी का एक क्रू मिशन भी लॉन्च किया गया है नासा के द्वारा, क्रू मिशन तो नासा का ही है और स्पेस एक्स का सम्मिलित मिशन है क्रू मिशन, जो यात्रियों को अंतरिक्ष में ले जाएंगे, तो उसका ट्रायल चला है, तो वो भी ध्यान रखिएगा क्रू मिशन। तो एलन मस्क की कंपनी है और फाल्कन 9 रॉकेट का प्रयोग किया और 40 इंटरनेट उपग्रहों को क्या किया, अंतरिक्ष में केप कैनावेरल स्टेशन से लॉन्च किया है। ये बात आपको ध्यान रखना है, महत्वपूर्ण प्रश्न होगा। केप कैनावेरल स्पेस स्टेशन से इसको लॉन्च किया। स्पेस एक्स स्थापना 2002 में हुई थी और ये कैलिफोर्निया के संयुक्त राज्य अमेरिका में है। इसकी स्थापना हुई थी 2002 में और इसका जो हेड ऑफिस है कैलिफोर्निया, कैलिफोर्निया यूएसए में है। ये बात याद रखिएगा, SpaceX. NITI Aayog has launched a self monitoring framework by what name to strengthen the ever growing ecosystem of Atal Tinkering Labs. तो ध्यान रखिएगा, नीति आयोग के बारे में पूछा जा रहा है कि नीति आयोग ने एक टिंकरिंग लैब जो है ना, लगातार बढ़ते पारिस्थितिकी को क्या करने के लिए, मजबूत करने के लिए किस नाम से एक स्व संचालित जो है स्वनिगरानी ढांचा लॉन्च किया है। बहुत महत्वपूर्ण होगा। कल ही मैं ऐसे एक प्रश्न पढ़ा रहा था जो अटल इनोवेशन मिशन से जुड़ा हुआ था। अटल इनोवेशन मिशन currentaffairs में कल का जो सेशन था आप उसको देखिएगा, उसमें अटल इनोवेशन मिशन से इसी तरीके के प्रश्न पूछेंगे कि किस नाम से उसने युवाओं के लिए किया था, है ना। तो innovation for you, innovation for you उसका आंसर था। यहाँ पे देखिए इसका जो सही जवाब हो जाएगा अटल सारथी, इसका बिल्कुल सही जवाब होगा अटल सारथी। किस काम के लिए याद रखेगा, नीति आयोग, अटल टिंकरिंग लैब इन्होंने विकसित किए हैं युवाओं के लिए, है ना। इसके लगातार बढ़ते पारिस्थितिकी तंत्र, पारिस्थितिकी मतलब इसके लगते लगातार ग्रो कर रहा है, जगह जगह इसका सिस्टम जो है सेटअप हो रहा है, लोग इसको क्या कर रहे हैं, युवा क्या कर रहे हैं, इसको काफी चॉइस में ले आ रहे हैं। तो बढ़ते पारिस्थितिकी तंत्र कह रहा है इसको, जो बहुत ज्यादा मजबूत हो रहा है उसके लिए और मजबूत करने के लिए क्या किया, किस नाम से एक स्वनिगरानी पोर्टल लॉन्च किया। स्वनिगरानी जो है ना एक ढांचा विकसित करने के लिए स्वनिगरानी ढांचा लॉन्च किया है जिसका नाम है अटल सारथी, है ना। अटल, अटल सारथी ये अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर है, अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर इसका नाम रखा गया है अटल टिंकरिंग लैब। याद रखिएगा आप लोग, अटल टिंकरिंग लैब अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर रखा गया है। अटल इनोवेशन मिशन युवा मन में जिज्ञासा, रचनात्मकता और कल्पना को बढ़ावा देने के लिए पूरे भारत में स्कूलों में अटल टिंकरिंग लेबोरेटरी की स्थापना कर रहा है। पूरे भारत में युवाओं के लिए, है ना, अटल इनोवेशन मिशन के तहत है। अटल इनोवेशन मिशन के तहत युवाओं में, युवाओं में रचनात्मकता, रचनात्मकता बढ़ाने के लिए, बढ़ाने के लिए पूरे भारत में, भारत में अटल टिंकरिंग लैब स्थापित कर रहा है। पूरे भारत में अटल टिंकरिंग लैब, है ना, इसका मतलब एटीएल का मतलब है अटल टिंकरिंग लैब स्थापित कर रहा है, स्थापित कर रहा है कि बच्चों में अलग-अलग तरीके के काम करने की जिज्ञासा पैदा हो और क्या हो, वो ज़्यादा इनोवेटिव हो। तो इसके लिए क्या किया है कि निगरानी ढांचा जिसका नाम है अटल सारथी, इसकी निगरानी करते रहे कि किस तरीके से चल रहा है और कितना और बेहतर तरीके से इसको चलाया जा सकता है। तो देश भर के स्कूलों में इसको जो है लगा रहा है।
और पायलट प्रोजेक्ट के क्षेत्रों में कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, गुजरात में इसको, है ना, इसको कहाँ लगाया गया सबसे पहले? कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और गुजरात में पायलट प्रोजेक्ट के रूप में आंध्र प्रदेश और गुजरात में चलाया गया है पहली बार, पहले गुजरात में। तो तीन राज्यों में ही, ये भी याद रखिएगा, तीन राज्यों में ही सबसे पहले पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे चलाया जा रहा है, इसको शुरू किया गया कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और गुजरात में। तो बहुत महत्वपूर्ण होगा। नीति आयोग के बारे में, नीति आयोग की स्थापना हुई थी 1 जनवरी 2015 को। 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना और इसका मुख्यालय जो है वो है नई दिल्ली में। नीति आयोग का मुख्यालय नई दिल्ली में है। और नीति आयोग के जो उपाध्यक्ष हैं, उपाध्यक्ष वो हैं सुमन बेरी, सुमन के बेरी। और जो सीईओ हैं नीति आयोग के पीवीआर सुब्रमण्यम, इन बिल्कुल नए बने हैं, करंट अफेयर में है सुब्रमण्यम। पीवीआर सुब्रमण्यम नीति आयोग के सीईओ हैं। और नीति आयोग का अध्यक्ष होते हैं प्रधानमंत्री। नीति आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं, यानी कि अभी नरेंद्र मोदी हैं। तो नीति आयोग के बारे में आप लोग याद रखिएगा, ध्यान रखिएगा, बहुत अच्छा प्रश्न बनेगा। किस देश ने साझा बौद्ध विरासत पर एससीओ अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की मेजबानी की है? एससीओ अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन किस मामले में साझा बौद्ध विरासत, साझा, साझा मतलब होता है कि एक साथ मिलकर कोई काम करना साझा कहलाता है। Which country has hosted the SCO Shanghai Cooperation Organisation? SCO का पूरा नाम होता है International Conference on Shared Buddhist Heritage. तो इसका उत्तर हो जाएगा भारत। कौन कर रहा है? भारत कर रहा है, है ना। साझा बौद्ध विरासत पर एससीओ सम्मेलन का क्या कर रहा है? मेजबानी कर रहा है, और ये कर रहा है भारत। याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न होगा। अब इसे शंघाई सहयोग संगठन का दो दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन नई दिल्ली के विज्ञान भवन में शुरू हुआ है। और ये कहां शुरू हुआ है? नई दिल्ली के विज्ञान भवन में। नई दिल्ली के विज्ञान भवन में, विज्ञान भवन में दो दिनों का सम्मेलन था, दो दिनों का सम्मेलन था जो आयोजन किया गया था बौद्ध विरासत पर, जिसमें दुनिया के देश ने भाग लिया इसमें, है ना, ये भी याद रखिएगा। और एससीओ के बारे में भी याद रखना है, एससीओ शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, तो ये जो है 2022 से 23 सितंबर एक साल के लिए अध्यक्षता कर रहा है। भारत जो है शंघाई सहयोग संगठन का जो है अध्यक्षता कर रहा है। एससीओ का, एससीओ का वर्तमान अध्यक्ष कौन है? वर्तमान अध्यक्ष भारत है, यह भी याद रखिएगा, वर्तमान अध्यक्ष भारत है। कब से? तो ये जो अध्यक्षता कर रहा है सितंबर, सितंबर 2022 से सितंबर 2022 से 2023 तक, है ना, 2022 से 2023 तक ये इसकी जो है एक साल के लिए अध्यक्षता कर रहा है। संस्कृति मंत्रालय, विदेश मंत्रालय और विश्व बौद्ध संघ इसका जो है आयोजन कर रहे हैं। संस्क-, भारत का संस्कृति मंत्रालय, संस्कृति मंत्रालय प्लस बौद्ध, बौद्ध विश्व बौद्ध संघ, विश्व बौद्ध संघ प्लस भारत का विदेश मंत्रालय मिलकर कर रहे हैं। विदेश मंत्रालय आयोजन कर रहे हैं। तो आयोजन करने वालों का नाम जरूर होना चाहिए, आयोजन कर रहे हैं, ये भी याद रखिएगा। भारत का संस्कृति मंत्रालय, विदेश मंत्रालय और विश्व बौद्ध संघ के द्वारा इसका आयोजन किया जा रहा है नई दिल्ली के विज्ञान भवन में। बौद्ध पर, जो बौद्ध धर्म है, गौतम बुद्ध जिन्होंने इसकी स्थापना की थी बौद्ध धर्म की, उनके बारे में। एससीओ के बारे में देखिए, एससीओ 15 जून 2001 को बना था। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन स्थापना 2001 में, और इसका मुख्यालय जो है वो है बीजिंग में, मुख्यालय बीजिंग में है। और इसको जो सचिव हैं वो हैं झांग मिंग, झांग मिंग, ये ध्यान रखिएगा। शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन इसका पूरा नाम है। 2001 में इसकी स्थापना हुई थी। भारत और विश्व बैंक ने कितने राज्यों में ग्रीन नेशनल हाईवे कॉरिडोर परियोजना के निर्माण के लिए एक ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? कितने राज्यों, ये प्रश्न है, कितने राज्यों में ग्रीन नेशनल हाईवे कॉरिडोर परियोजना के निर्माण के लिए एक ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका जवाब हो जाएगा चार, चार राज्यों के। इसका सही जवाब हो जाएगा चार। क्या बनाना? ग्रीन नेशनल हाईवे कॉरिडोर परियोजना, है ना। हाईवे भारत में बहुत तेजी से विकसित करने की ओर भारत बढ़ रहा है, तो विश्व बैंक और भारत के बीच इसके लिए ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं। ये भी याद रखिएगा, एक महत्वपूर्ण बात होगा, बहुत ही महत्वपूर्ण बात होगा। ये राज्य कौन कौन से? हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश। हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, ये चार राज्य हैं जहां पर ग्रीन नेशनल हाईवे है ना कॉरिडोर परियोजना विश्व बैंक के सहयोग से चलाया जाएगा। याद रखिएगा ये चार राज्य हैं, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, इन चार राज्यों में ये शुरू किया जा रहा है। लगभग 500 मिलियन डॉलर की ऋण सहायता से 781 किलोमीटर सड़कों का निर्माण किया जाएगा। 500 मिलियन के ऋण, विश्व बैंक कितना ऋण दे रहा है? 500 मिलियन ऋण समझौता हुआ है, 500 मिलियन ऋण समझौता हुआ है, है ना। और 700 किलोमीटर से अधिक, 781 किलोमीटर सड़क निर्माण होगा, 781 किलोमीटर सड़क निर्माण होगा, सड़क निर्माण होगा, है ना। ग्रीन कॉरिडोर, ग्रीन कॉरिडोर से मतलब है कि इस पर इस तरीके की गाड़ियां और इस तरीके से मैनेज किया जाएगा, कम से कम प्रदूषण हो, इसी को ग्रीन कहा जाता है। उद्देश्य क्या है? जलवायु लचीलापन, ग्लोबल वार्मिंग को कम करना और ऐसे प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल करना जो क्या हो, प्रदूषण कम करे, राजमार्ग सुरक्षित तरीके से उस पर लोगों का यात्रा सुनिश्चित किया जा सके, इसके लिए यह किया गया है। बहुत ही महत्वपूर्ण भारतीय रिजर्व बैंक से एक प्रश्न है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम। विश्व बैंक के बारे में भी ध्यान रखिए। विश्व बैंक के बारे में, जो विश्व बैंक स्थापना कब हुई थी? विश्व वर्ल्ड बैंक स्थापना दिसंबर 1945 में हुई थी। ब्रेटन वुड्स सम्मेलन 1944 में हुआ, कई जगह 1944 भी लिखा हुआ है। और इसका हेड ऑफिस कौन है? हेड ऑफिस है Washington DC. Head office Washington DC है, वाशिंगटन डीसी। और वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? डेविड मालपस। लेकिन अजय बंगा जो है अब इसके नए अध्यक्ष होंगे। अध्यक्ष भैया डेविड मालपस अमेरिका के हैं, लेकिन नए होंगे अजय बंगा, नए अजय बंगा होंगे, ये भी ध्यान रखिएगा। और विश्व बैंक में मुख्य अर्थशास्त्री किसे नियुक्त किया गया है? परमेश्वरन अय्यर। ये बहुत बड़ा प्रश्न है। विश्व बैंक के मुख्य अर्थशास्त्री परमेश्वरन अय्यर, जो नीति आयोग के सीईओ थे और विश्व बैंक के प्रमुख अर्थशास्त्री के रूप में इनको लाया गया है, परमेश्वरन अय्यर। ये बातें भी ध्यान रखिएगा विश्व बैंक से।
भारतीय रिजर्व बैंक ने कितने देशों के बैंकों को स्पेशल बोस्ट्रो रुपये खाते खोलने की अनुमति दी है? स्पेशल बोस्ट्रो रुपये खाते खोलने, ये कौन सा खाता है? स्पेशल बोस्ट्रो रुपये खाते खोलने की अनुमति दे दी है कितने देशों के? तो इसका उत्तर हो जाएगा 18 देशों के। 18 देशों को स्पेशल बोस्ट्रो रुपये खाते खोलने की अनुमति दी है, ये याद रखिएगा। अब ये किस प्रकार का खाता होता है? 18 देशों को दिया है, इसकी अनुमति दे दी है। और ये 18 देशों में कौन कौन शामिल है? Fiji, Germany, Guyana, Israel, Kenya, Malaysia, Mauritius, Myanmar, New Zealand, Oman, रूस, सेशल्स, सिंगापुर, श्रीलंका, तंजानिया, युगांडा, संयुक्त राज्य अमेरिका, ये सब शामिल है। अब बोस्ट्रो रुपया खाता क्या है, किस प्रकार का खाता होता है? ये एक ऐसी खाता देशी बैंक विदेशी बैंकों के लिए अपनी देशी मुद्रा में रखते हैं। देखो, ऐसा खाता जिसमें देशी बैंक जो होते हैं, भारत के जो बैंक होंगे, है ना, वो विदेशी बैंकों के लिए मुद्रा अपनी मुद्रा में रखेंगे। ये खाता किस प्रकार का होता है? इसमें देशी बैंक विदेशी बैंकों के लिए बैंकों के लिए मुद्रा अपने रुपए में रखेंगे। तो इस प्रकार के खातों को क्या बोला जाता है? वोस्ट्रो खाता कहा जाता है। जो देशी बैंक होंगे, विदेशी बैंकों का जो मुद्रा होगा वो वो रखेंगे देशी बैंक और अपनी मुद्रा में रखेंगे, जैसे डॉलर को रुपये में करके रखेंगे, इस प्रकार का खाता होगा। तो ऐसा अठारह देश हैं। विशेष वोस्ट्रो रुपया खाता किसे कहते हैं? एक ऐसा खाता होता है जो देशी बैंक विदेशी बैंकों के लिए अपनी देशी मुद्रा में रखते हैं। जो मुद्रा होता है अपनी देशी मुद्रा में रखते हैं, अपनी मुद्रा में रखते हैं। यह खाता भारत में विदेशी बैंकों को देशी मुद्रा में इंटरनेशनल बैंकिंग सेवाएं प्रदान करता है। अब जो विदेशी बैंक होंगे यहाँ पर, वो क्या करेंगे? भारत के रुपये में व्यापार करेंगे, इससे भारतीय रुपया के लिए मजबूती होगी। तो ऐसे अठारह देश हैं, है ना, जिनका नाम मैंने बोला उसको लिख लीजिएगा। तो ये रिजर्व बैंक से जुड़ा हुआ और इकोनॉमी से जुड़ा हुआ प्रश्न है। रिजर्व बैंक की स्थापना हुई थी एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को और इसका हेड ऑफिस जो है वो है मुंबई। गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास हैं। शक्तिकांत दास ये पच्चीसवें गवर्नर हैं। एक और बात ध्यान रखिएगा, Shaktikanta Das governor of the year पुरस्कार मिला इनको। इनको क्या मिला है? गवर्नर ऑफ द ईयर।
गवर्नर ऑफ द ईयर इनको चुना गया है, ये भी याद रखिएगा, शक्तिकांत दास को। भारतीय रिजर्व बैंक, भारतीय रिजर्व बैंक केंद्रीय बैंक बना था कब? उन्नीस सौ उनचास में बना था, स्थापना 1935 में। हाल ही में चक्रवात फ्रेडी से कौन सा देश प्रभावित हुआ है? प्रभावित हुआ फ्रेडी, ये फ्रेडी चक्रवात, चक्रवात से जुड़ा प्रश्न है, तो मुख्य मुख्य रूप से मलावी प्रभावित हुआ है, है ना। मुख्यतः सबसे ज्यादा प्रभावित हुआ है मलावी, लेकिन मोजाम्बिक में भी इसका प्रभाव रहा, मेडागास्कर में रहा, तो इसका सही जवाब हो जाएगा डी, डी इसका सही जवाब होगा। लेकिन पूछा जाए मुख्य रूप से कौन प्रभावित हुआ, तो मालावी प्रभावित हुआ, यह भी याद रखिएगा। तो फ्रेडी चक्रवात एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात है, उष्णकटिबंधीय चक्रवात है, ये भी याद रखिएगा, उष्णकटिबंधीय चक्रवात है फ्रेडी, याद रखेंगे मालावी। और ये सभी जो है अफ्रीकी देश हैं, अफ्रीकी देश, अफ्रीकी देश है। और उसमें जो चक्रवात आया है लगभग मोजाम्बिक में निन्यानवे लोगों की मृत्यु जो है देखने को मिली, यहाँ पर कि निन्यानवे लोग मर गए, जो रिपोर्ट आई थी। तो फ्रेडी को ध्यान रखिएगा, ये चक्रवातों से प्रश्न है। भारतीय जो है बंगाल की खाड़ी और अरब सागर में भी आते हैं। चौथी एशियाई खो खो चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा, है ना, कहाँ किया जाएगा? चौथी एशियाई खो खो चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो ये किया जाएगा असम में किया जाएगा। खो खो चैंपियनशिप, खो खो से प्रश्न आता है, है ना। खो खो जिसमें मुख्यतः एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं और कोर्ट पर कितने होते हैं, कितने होते हैं कोर्ट पर? कोर्ट पर खो खो, खो खो प्रतियोगिता आप लोग देखेंगे, खो खो में कितने टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं, टीम में खिलाड़ी, है ना। तो अभी खो खो प्रतियोगिता जो है 2023 चैंपियनशिप असम में आयोजित की जाएगी, ये भी याद रखिएगा। ये चौथे नंबर की होगी खो खो प्रतियोगिता, है ना, याद रखेंगे। महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न होगा खो खो, असम की राजधानी है दिसपुर। चैंपियनशिप। हाल ही में चीन का मुकाबला करने के लिए परमाणु पनडुब्बी साझेदारी ए यू के यू एस योजना किन देशों ने मिलकर शुरू की है? तीन देशों ने मिलकर शुरू किया है, ऑस्ट्रेलिया ने भी, यूके ने भी और अमेरिका ने भी। इसका सही जवाब हो जाएगा डी, है ना। अब देखो इनका नाम ही यहाँ पर है ए यू के यू एस, है ना। ए से ऑस्ट्रेलिया, यूके से यूनाइटेड किंगडम और यूएस से United State of America. Australia, ये तीन देशों का नाम है, इनमें से ऐसे पूछा जा सकते हैं। इन्होंने चीन को घेरने के लिए और चीन को घेरने के लिए और चीन पर रोक लगाने के लिए, चाहे उसकी टेक्नोलॉजी हो और चाहे दुनिया में जिस तरीके से प्रसार कर रहा है, और खास करके ताइवान वाले मुद्दे पर, तो इन्होंने क्या किया है, एक परमाणु पनडुब्बी साझेदारी शुरू की है।
कि चारों तरफ क्या किया जाए, परमाणु पनडुब्बी जो है तैनात किया जाए कि चीन जहां भी पहुंचे वहां उससे पहले हमारा प्रेजेंस रहे, है ना। क्योंकि ये तो 2021 में उन लोगों ने ये कार्यक्रम 2021 में शुरू किया था, लेकिन परमाणु पनडुब्बी वाला कार्यक्रम अब शुरू किया इन्होंने। कई तरीके से, मुख्यतः ये चीन के लिए बनाया गया है, चीन को रोकने के लिए एक प्रकार का ये गठबंधन आप कह सकते हैं। तो ये इसको याद रखिएगा। डी ए यू के यू एस का पूरा नाम पूछा जा सकता है। हाल ही में सुपरबग के खिलाफ, सुपरबग ये कंप्यूटर से जुड़े हुए प्रश्न हैं और Currentaffairs टेक्नोलॉजी से खिलाफ नए जीवाणु अणु की खोज किसने की है, है ना। तो इस तरीके से बहुत सारे वायरस वगैरह जो हैं और अलग नए तरीके के जीवाणु ये जो बनाए जा रहे हैं जो कंप्यूटर और आईटी सिस्टम को खराब करने के लिए, तो इसका उत्तर हो जाएगा आईआईटी खड़गपुर। आईआईटी खड़गपुर नहीं, आईआईटी रुड़की, है ना। आईआईटी रुड़की के द्वारा किया गया है सुपरबग, है ना। सुपरबग नए नए तरीके के स्पैम, है ना, जिसे जो है लोगों के मोबाइल तो खराब होते हैं, उनके डाटा चोरी हो जाते हैं, है ना। तो कई तरीके के सुपरबग जो होते हैं उसको रोकने के लिए और उसकी खोज करने के लिए, उसको पकड़ने के लिए आईआईटी रुड़की के द्वारा जो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है रुड़की, जिन्होंने एक जो है ना जीवाणुरोधी, है ना, एक सुपरबग की खोज की है, जो खुद इन सुपरबग को इनके खिलाफ लड़ सके, है ना। तो चलिए ये इसको याद रखिएगा, ये ऐसे ही एक प्रश्न बनेगा, है ना, अपने आप में आईआईटी रुड़की से। चलिए आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे। आप सुपर बग के बारे में और जानिए कि ये क्या होते हैं और स्पैम मैसेज क्या होते हैं। चलिए कल फिर मिलेंगे। सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।